दोस्तों वैसे तो यूके जाने के बहुत सारे तरीके हैं और उन्हीं में से एक तरीका है दोस्तों यूके का सीजनल वीजा। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूके के सीजनल वीजा की कि अगर आपको ये वीजा चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको ये वीजा मिल जाता है तो आप क्या-क्या कर सकते हैं और आपको इस वीजा के लिए कितना समय मिलता है दोस्तों, कितने दिनों के लिए आप यूके जा सकते हैं, कितनी फीस भरनी पड़ती है, सारी की सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों ये एक ऐसा वीजा है जो कि बहुत कम पढ़े लिखे लोग भी ले सकते हैं बहुत आसानी से। आज की इस वीडियो में सारी की सारी जानकारी दूंगा, एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को लाइक नहीं करते, देख करके बस चले जाते हैं। आप ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए दोस्तों, आपके एक रुपए नहीं लग रहा है। और ऐसी ही इंफॉर्मेशन और चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों यूके का सीजनल वीजा एक ऐसा वीजा है जिसके तहत आप 6 से 12 महीनों तक के लिए यूके जाकर के काम कर सकते हैं। दोस्तों ये वीजा आपको बहुत आसानी से मिल सकता है। इस वीजा की फीस जो है 25 से छब्बीस हजार रुपए की होती है दोस्तों। और इस वीजा के तहत आपको जो है वेजिटेबल फार्मिंग, फ्रूट पिकिंग और पोल्ट्री फार्मिंग, ऐसे मतलब फार्म रिलेटेड काम करने का मौका मिलता है, जिसमें कम पढ़े लिखे लोग भी जाकर के काम कर सकते हैं, जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है दोस्तों वो लोग भी जाकर के काम कर सकते हैं, क्योंकि उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है। और क्योंकि ये फार्म रिलेटेड जॉब्स होती है तो फार्म पे जो है आपको अकोमोडेशन वगैरह भी प्रोवाइड किया जाता है दोस्तों, फूड वगैरह भी प्रोवाइड किया जाता है। तो अगर आप ये वीजा लेना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है आपको सीजनल जॉब ढूंढनी पड़ेगी यूके में। अगर आपको सीजनल जॉब मिल जाती है दोस्तों, आपको एक एम्प्लॉयर मिल जाता है जो कि आपको बुला सके यूके, तो आपको जो है ये वीजा मिल सकता है दोस्तों बहुत आसानी से। इस वीजा के कुछ eligibility requirements है दोस्तों। इस वीजा के तहत क्या क्या करने के लिए आप अलाउड हैं, क्या क्या करने के लिए अलाउड नहीं है दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आपको जान लेनी होगी, तभी आपके लिए वीजा जो है कारगर होगा। अदरवाइज अगर आप ये वीजा ले लेते हैं, यूके पहुंच जाते हैं और उसके बाद आपको पता चलता है कि मैं ये चीजें कर ही नहीं सकता, ये चीजें कर सकता हूं, तो फिर आपके लिए जो है दिक्कत हो सकती है दोस्तों। तो किसी भी वीजा को लेने से पहले वीजा के बारे में पढ़िए, वीजा के एडवांटेजेस पढ़िए, वीजा के बेनिफिट्स पढ़िए दोस्तों, और उसके डिसएडवांटेजेस जरूर पढ़िए। अभी मैं आपको जो है यूके गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट जहां से हम जानकारी लेते हैं दोस्तों, वहां पर लेके चलता हूं। आपको एक एक पॉइंट जो है हिंदी में समझाता हूं कि अगर आप यूके के वीजा लेना चाहते हैं सीजनल वीजा, तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा दोस्तों। चलिए ले चलता हूं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस वक्त मैं आपको गवर्नमेंट ऑफ यूके की ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके आया हूं, जहां से मैं आपको यूके की अलग अलग टाइप की वीज़ा की जानकारी दे सकता हूं दोस्तों। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं यूके के Seasonal Worker Visa के बारे में, जिसे टेम्प्रेरी वर्क के लिए यूज़ किया जाता है। इस वीज़ा के तहत जो है दोस्तों आप छः महीने से एक सालों तक के लिए जो है यूके जाकर के काम कर सकते हैं और आपको जो है फार्म रिलेटेड काम करने का मौका मिलता है दोस्तों। अभी हम जो है कंटेंट देख लेते हैं, यहाँ पर ओवरव्यू वगैरह बताऊंगा आपको, eligibility बताऊंगा, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या जरूरत पड़ने वाले हैं दोस्तों और अप्लाई कैसे करना है ये बताने वाला हूँ। ओवरव्यू में आप देख सकते हैं, आप इसमें जो है सीजनल काम कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है you can apply for a seasonal worker visa to come to the UK and work in horticulture में काम कर सकते हैं आप छः महीने के लिए, जैसे पिकिंग पैकिंग वगैरह काम करना है आपको, ठीक है, फ्रूट पिकिंग हो गया, वेजिटेबल पिकिंग हो गया, फ्लावर पिकिंग हो गया, किसी भी टाइप की पिकिंग पैकिंग करनी पड़ सकती है दोस्तों। साथ ही आप पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड काम कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर लिखा हुआ है poultry from two October to thirty one December.
अगर आप पोल्ट्री का काम करना चाहते हैं तो आपको जो है 15 नवंबर से पहले पहले अप्लाई करना होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें भी लिखी हुई हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है इसके लिए आपके पास जो एक स्पॉन्सर होना चाहिए, यानी कि एक एम्प्लॉयर होना चाहिए दोस्तों, जो कि आपको यूके बुलाए, ठीक है। उसके बाद meet the other eligibility requirements. अब eligibility रिक्वायरमेंट्स क्या होने वाली है दोस्तों वो भी आपको बताने वाला हूँ, बस आपको पहले ये जो है थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है how long it takes. यहाँ पर लिखा हुआ है कि तीन महीने पहले आपको जो है वीज़ा के लिए अप्लाई करना है। हो सकता है कि दो से तीन महीने लग जाएं आपको वीज़ा मिलने में, इसीलिए जब भी आप यूके जाना चाहते हैं, जब भी आपको जॉब मिल जाती है दोस्तों, तो मतलब जाने से तीन महीने पहले जो है आपको वीज़ा के लिए अप्लाई कर देना है। डिसीजन आने में जो है दोस्तों तीन से चार हफ्ते का समय लग सकता है, यानी कि जब भी आप अप्लाई करते हैं उसके एक महीने के अंदर जो है आपको बता दिया जाएगा कि आपको वीज़ा मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है। तो ये चीज़ जो है आप कंफर्म कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद कितने पैसे लगने वाले हैं दोस्तों वो आपको बताया जा रहा है। एप्लीकेशन फ़ी जो है आपकी 259 पाउंड्स होने वाली है, जो कि करीब 25 से छब्बीस हज़ार रुपयों के करीब होती है दोस्तों। आप इजीली इतने पैसे भर सकते हैं अगर आप खुद से एक जॉब सिक्योर करने में सफल हो जाते हैं तो। अदरवाइज़ अगर आप एजेंसी की मदद से ये वीज़ा लेने की कोशिश करते हैं दोस्तों तो आपको इसके लिए पाँच से दस लाख रुपए भी देने पड़ सकते हैं, ठीक है। आप कितने दिनों के लिए रह सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है you can stay in the UK up to six month, छः महीनों तक के लिए रह सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब भी आपकी यूके में जॉब चालू होने वाली है उससे चौदह दिन पहले जो है आप एंट्री कर सकते हैं। सपोज आपकी जॉब चौदह तारीख को चालू होने वाली है तो आप तीस या एक तारीख को जो है वहाँ पहुँच सकते हो, ताकि आपको जो है सेटल होने का टाइम मिल जाए और आपको जो है यूके को समझने का टाइम मिल जाए। और उसके बाद जो है आप चौदह तारीख के बाद अपने काम को कंटिन्यू कर सको और आराम से कंटिन्यू कर सको, आपके पास कोई बहाना ना हो, ठीक है। इसीलिए चौदह दिन पहले आने के लिए जो है आपको अलाउ कर दिया जाता है दोस्तों। उसके बाद लिखा हुआ है what you can and can not do, आप क्या कर सकते हैं इस वीज़ा के तहत और क्या नहीं कर सकते हैं। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि आप जो है अगर इस वीज़ा पे यूके जा रहे हैं तो आपको सेम जॉब के लिए काम करना होगा जिस भी जॉब को मेंशन किया गया है आपके वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म में। उसके अलावा आप और कोई काम नहीं कर सकते हैं, पार्ट टाइम फुल टाइम किसी भी टाइप का, ठीक है। और आप स्टडी करना चाहें तो स्टडी कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन वो भी शॉर्ट टर्म कोर्स के लिए जो कि आपका छः महीने में ख़त्म हो जाए, इस टाइप की स्टडी आप कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद लिखा हुआ है you can not take a permanent job, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। सेकेंड जॉब भी आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और पब्लिक फंड्स यानी लोन वगैरह वहाँ पर नहीं ले सकते हैं और आप अपने परिवार को लेकर के नहीं जा सकते हैं दोस्तों। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि ऑब्वियसली टेम्प्रेरी वर्क के लिए आप जा रहे हैं तो इसमें परिवार को ले जाना तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं eligibility की दोस्तों। eligibility क्या क्या होती है, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको जो देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों कि आपको 18 साल का होना पड़ेगा। अगर आप 18 साल से नीचे के हैं तो आपको ये वीज़ा नहीं मिल सकता है। आपके पास सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप होनी चाहिए जो कि आपका एम्प्लॉयर देता है, जिसे हम वर्क परमिट भी कह सकते हैं दूसरी लैंग्वेज में, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है कि आपके अकाउंट में जो है कम से कम 1270 पाउंड्स होने चाहिए प्रूफ ऑफ फंड के लिए। और ये पैसे जो है दोस्तों जब भी आप वीज़ा लेकर के जाने वाले हो उससे एक महीने पहले तक आपके अकाउंट में होने चाहिए, तभी जो है ये फंड वैलिड माने जाएंगे दोस्तों, अदरवाइज इन फंड्स को वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा दोस्तों। साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों जो भी आपको जॉब मिल रही है उसके लिए जो है आपको मिनिमम वेज मिलनी चाहिए एम्प्लॉयर की तरफ से। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो फॉरेन वर्कर को हायर कर रहे हैं तो वो कम पैसों में आपसे काम करवा लेंगे दोस्तों। अगर ऐसा होता है तो आपको ये वीज़ा नहीं मिलेगा। आपको कम से कम एम्प्लॉयर से मिनिमम वेज मिलनी चाहिए जो कि वो यूके के बंदे को भी पे कर रहे हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें अगर आप सिक्योर कर लेते हो दोस्तों, जॉब, मिनिमम पे, और अगर आप प्रूफ ऑफ फंड्स वगैरह दिखा देते हो तो आप जो है इस वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो बहुत आसानी से। अप्लाई करने के लिए भी यहाँ पर आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ देख सकते हैं you must apply online for this visa. इस वीज़ा के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होता है दोस्तों, यही प्रोसेस है, ठीक है। उसके बाद जब ये सारी चीज़ें हो जाती हैं तो यहाँ पर आपको जो है यूके के वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर में जाकर के फिंगरप्रिंट्स वगैरह देने होते हैं, फोटोग्राफ वगैरह खिंचवानी होती है, और जो भी प्रोसेस होता है वीज़ा लेने का वो आपको फॉलो करना होता है दोस्तों। उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो मैंने आपको जो है यूके के इस सीजनल वर्क वीज़ा के बारे में पूरी की पूरी जानकारी दे दी है दोस्तों। I hope आप समझ चुके होंगे कि कितने दिनों के लिए कित और कितने पैसे खर्च करके जो है आप यूके जा सकते हैं और क्या-क्या काम कर सकते हैं। अगर आपको भी यूके जाना है तो वेट करना छोड़िए, जल्दी से अपने लिए यूके में जॉब सर्च करना चालू कीजिए दोस्तों।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आप यूके का वीज़ा ले सकते हैं और इस वीज़ा के तहत आपको क्या-क्या करने का मौका मिलेगा, कितने पैसे आपके लगने वाले हैं और किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आपको मैंने दे दी है। अगर आप भी ये वीज़ा लेना चाहते हैं तो सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यूके में जॉब सर्च करना चालू कर दीजिए दोस्तों। आप अलग-अलग वेबसाइट्स पर जा सकते हैं। रीड नाम की वेबसाइट है दोस्तों, एक लिंक्डइन नाम की वेबसाइट है दोस्तों, ग्लास डोर नाम की वेबसाइट है। इन सभी वेबसाइट्स पर जाइए, खुद के लिए जॉब ढूंढिए, जॉब मिल जाती है उन जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के लिए सीवी और cover letter बना लीजिएगा ज़रूर से ज़रूर, ठीक है, और वो भी यूके फॉर्मेट का। अगर खुद से बना रहे हैं तो बहुत बढ़िया दोस्तों, नहीं बना पा रहे हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे, दोनों ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। और जब जॉब मिल जाए तो दोस्तों तो फिर कहना ही क्या है, आपको वीज़ा भी मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे थे Public Engine. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।